डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 4 का इंग्लिश बुक है और ये चैप्टर है 9 और इस चैप्टर का नाम है MyLand. MyLand का अर्थ है हमारी भूमि, हमारी धरती। इस पोयम में कवि ने अपनी मातृभूमि की प्रशंसा की है। हर किसी को अपना देश प्रिय होता है, परंतु देश के ऐसे भी कुछ लोग होते हैं जो विदेशों में बसने के सपने देखते हैं, उन्हें अपना देश प्रिय नहीं होता। रोज़ाना वो इस तरह की बातें करते रहते हैं कि मैं जल्द ही ये देश छोड़कर चला जाऊंगा, दूसरे देश में, विदेश में सेटल हो जाऊंगा, वहाँ सारा कुछ अच्छा है, इस तरह की बातें करते रहते हैं। तो लोगों को यह पोयम एक संदेश देता है कि अपनी मातृभूमि से बढ़कर कोई अन्य देश नहीं हो सकता। और जहाँ मातृभूमि की बात उठी है तो मातृभूमि से संबंधित मैं आप सभी को एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताता हूँ। जब रावण मारा गया था और विभीषण लंका का राजा बन गया था, तब कुछ दिनों तक राम लक्ष्मण वहीं रुके थे। जब तक विभीषण को राजा बनने की जो प्रक्रिया था उसको पूरा नहीं कर लेते, वे लोग कुछ दिनों तक वहाँ रुके हुए थे। तो लक्ष्मण सोने की नगरी को देखकर मोहित हो गया और राम से कहा, भैया हम लोग यहीं क्यों नहीं रह जाते, कितनी सुंदर यह सोने की नगरी है। तब श्री राम ने कहा था, लक्ष्मण अपनी मातृभूमि स्वर्ग से भी बढ़कर होती है, यहाँ हम रुकने के बारे में सोच भी नहीं सकते। तो देश प्रेम की भावना सदियों से चलती आ रही है और हमेशा बनी रहेगी। तो अब हम लोग पोयम को पढ़कर देखते हैं और क्या इसमें दिया हुआ है इसके बारे में हम लोग जानते हैं। फर्स्ट पार्ट यहाँ पे दिया हुआ है, she is a rich and rare land, oh she is a fresh and fair land, she is a dear and rare land, this native land of mine. She word का यूज किया गया है यहाँ पर क्योंकि हम लोग धरती माँ कहते हैं, धरती पिता नहीं कहा जाता। धरती स्त्रीलिंग शब्द है, इसीलिए सी वर्ड का यूज हुआ है। यहाँ कवि कह रहा है कि यह धरती समृद्ध है, रिच मतलब समृद्ध, और दुर्लभ है। यह धरती ताजगी से भरा है और निष्पक्ष भूमि है, स्वच्छ भूमि है। यह हमारी प्रिय भूमि है और दुर्लभ भूमि है, यही हमारी जन्मभूमि है। समृद्ध का अर्थ है जहाँ धन धान्य भरा हुआ, मतलब, अ, वहाँ पे किसी प्रकार की कोई कमी ना हो, और दुर्लभ मतलब जो आसानी से ना मिले। तो ये बिल्कुल सही है, हमारे देश जैसा दुनिया में कोई दूसरा देश नहीं है। और अगले पार्ट में, no man than hers are braver, her women's hearts never waver, I'd freely die to save her and think my lot divine. आगे कवि कह रहे हैं कोई व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति हमारे देश से बहादुर नहीं है। इसका अर्थ यह है कि किसी अन्य देश का व्यक्ति, अब देश मतलब देश नहीं, देश का व्यक्ति, किसी अन्य देश का व्यक्ति हमारे देश से बहादुर नहीं है। बहादुर का अर्थ यह नहीं कि सिर्फ लड़ने झगड़ने में, हमारे देश में भी कई महान लोग पैदा हुए।
हमारी धरती का ममतामय हृदय में ममता की कभी कमी नहीं है, उसके ममता में किसी प्रकार की आशंका नहीं है। यह सभी पर बराबर प्रेम बरसाती है। यहाँ अन्न उपजाया जाए तो भेदभाव नहीं करती, सबके लिए बराबर अन्न उपजाती है। मैं इसके लिए कभी भी अपनी प्राण आसानी से न्यौछावर कर सकता हूँ। ऐसा करके मैं अपने आप को भाग्यशाली समझूंगा। थर्ड पार्ट में दिया हुआ है, she is not a dull and cold land, no she is a warm and bold land, oh she is a true and old land, this native land of mine. Third part में जैसा बतला रहा है कि हमारी धरती एक नीरस भूमि और एक ठंडी भूमि नहीं है। इसका अर्थ है कि हमारी भूमि बंजर नहीं है, इसमें कई गुण हैं। यहाँ खेती होती है, अन्न उपजता है, और जहाँ अन्न नहीं उपजता वहाँ बहुमूल्य खनिज पदार्थ निकलते हैं। नहीं, यह एक उत्साहपूर्ण और निडर भूमि है, अर्थात यह एक हरी भरी भूमि है जो हर प्रकार से हमारे लिए उपयुक्त है। ओह, यह हमारी सच्ची और प्राचीन भूमि है। इसका अर्थ है कि यह भूमि बहुत ही प्राचीन है, बहुत पुराना इतिहास रहा है हमारी इस धरती का, इसलिए यहाँ कहा गया है ऑल लैंड। यही मेरी जन्मभूमि है, यही मेरी मातृभूमि है। फोर्थ पार्ट यहाँ पे दिया हुआ है, could beauty ever guard her and virtue still reward her, no foe would cross her border, no friend within it pine. हमारी धरती अपनी सुंदरता को स्वयं सुरक्षित रखती है। इसकी बनावट ही ऐसी है कि इसकी सुरक्षा स्वयं ईश्वर ने दिया है हिमालय के रूप में, और इसकी गुणवत्ता इसको सारे जग में एक सम्मान दिलाता है। जैसे कि हमारी संस्कृति, परंपरा, हमारे पौराणिक ग्रंथ, वेद, पुराण, ये सारी चीज़ें इसके गुण हैं जो इसका पूरी दुनिया में एक अलग प्रतिष्ठा बनाती है। हमारी धरती में कोई दुश्मन इसके सरहद को पार नहीं कर सकता, इसके अंदर नहीं आ सकता। सबसे बड़ी सुरक्षा हमारी धरती की पर्वतराज हिमालय करता है, और कोई भी मित्र यहाँ दुखी नहीं हो सकता, उसे किसी प्रकार का कोई कष्ट नहीं हो सकता, क्योंकि हमारी धरती, हमारी संस्कृति ही हमें बताता है कि अतिथि देवो भव, शरणार्थी को शरण देना हमारी धर्म में शामिल है। यहाँ पे एक वर्ड दिया हुआ है विद इन इट पाइन, तो पाइन एक ट्री होता है, लेकिन यहाँ, यहाँ पे जो वर्ड दिया हुआ उसका पाइन का अर्थ दूसरा है। पाइन मतलब विलाप करना या दुखी होना, ये दिया हुआ है। तो no friend within it pine मतलब यहाँ पे कोई भी जो हमारा मित्र है वो दुखी नहीं हो सकता। और अंतिम यहाँ पे चार लाइन में इसका अंतिम पार्ट दिया हुआ है, O she's fresh and fair land, O she's a rare and true land, yes she's a rare and fair land, this native land of mine.
तो यहाँ पे अंतिम पंक्तियों में कहा जा रहा है, हमारी धरती एक नीरस भूमि और उत्साहहीन भूमि नहीं है, यह एक उत्साहपूर्ण और निडर भूमि है, यह एक दुर्लभ और सच्ची भूमि है। जी हाँ, यह एक दुर्लभ और निष्पक्ष भूमि है, यह मेरी जन्मभूमि है, यह मेरी मातृभूमि है। तो इसको थॉमस डेविस ने इसको लिखा है। तो यहाँ पे यह पोएम समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है न्यू वर्ड्स, जिसका वर्ड मीनिंग दिया हुआ है, इंग्लिश में ही दिया हुआ है, तो इसको आप लोग ज़रूर पढ़ें। और नंबर वन क्वेश्चन में दिया हुआ है आंसर this questions, तो ये इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। What can the poet do to save his land, तो इसका आंसर हो जाएगा the poet can die freely to save his land. वो अपनी भूमि की रक्षा के लिए आसानी से अपना जान दे सकता है। तो इसका आंसर जो है आपको स्क्रीन पे आ जाएगा। उसके बाद what does virtue do for the poet's native land, इसका आंसर हो जाएगा virtue rewards for the poet's native land. Who can not cross the border, no foe can cross the border, कोई भी दुश्मन हमारे बॉर्डर को पार नहीं कर सकता। Who guards this land, beauty of nature guards this land. तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे सारा आंसर आ जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू, तो इसको यहाँ पे देख लेते हैं क्या सही है, मिला हुआ है, और नहीं तो फिर मैं सही से मिला देता हूँ। यहाँ पे ऑपोजिट वर्ड दिया हुआ है, तो रेयर, रेयर का क्या हो जाएगा कॉमन, जो आसानी से मिल जाए, और रेयर मतलब होता है जो आसानी से ना मिले, तो यहाँ पे हो जाएगा। चलिए ये बिल्कुल ठीक है। उसके बाद फ्रेश, फ्रेश का स्टेल दिया हुआ है, ये भी ठीक है। फ्रेश मतलब ताज़ा होता है और स्टेल मतलब होता है बासी, तो ये हो जाएगा यहाँ पे इसका। और गार्ड, गार्ड मतलब रक्षा करना, और इसका उल्टा हो जाएगा हमला करना, अटैक, तो ये भी सही है। उसके बाद क्या दिया हुआ है, रिवार्ड, रिवार्ड मतलब होता है सम्मान देना, तो इसका उल्टा हो गया पनिश, तो ये सही है। तो यहाँ पे इसको मिला लेते हैं। और डल, डल मतलब होता है नीरस, इसका इंटेलिजेंट हो जाएगा, तो ये बिल्कुल सही मिला हुआ है, तो यहाँ पे मिला लेते हैं। ये है नीरस का, ये हो गया। उसके बाद ब्रेव का हो गया क्वाड, एक ही बचा हुआ है। ब्रेव मतलब बहादुर और क्वाड मतलब होता है डरपोक, ये हो गया। तो इस तरह से आप मिला सकते हैं इसको। इसको पढ़कर देख लेते हैं क्या है। It is a rich land, तो ट्रू दिया हुआ है, तो ये ट्रू ही होगा। हमारी धरती जो है ये रिच लैंड है। It is a dull and cold land, तो डल और कोल्ड लैंड नहीं है, तो ये फॉल्स दिया हुआ है, तो सही दिया हुआ है, ये फॉल्स होगा। उसके बाद the poet can do nothing for his native land, तो ये फॉल्स है, वो अपनी धरती के लिए जान भी दे सकता है, तो ऑलरेडी यहाँ फॉल्स लगाया हुआ है, तो ये सही दिया हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं, डी नंबर में the poet's native land is very dear to him, तो यहाँ ट्रू किया हुआ है तो ये सही है। पोएट को अपना ज़मीन जो है बहुत ही प्यारी है तो ये ट्रू हो जाएगा। Man of this land are brave, यहाँ के लोग जो हैं वो ब्रेव हैं, तो ये भी सही है। उसके बाद यहाँ पे 4 नंबर में लैंड, तो रिमिंग वर्ड मतलब सुनने में ऐसा ही लगे, इस तरह का बहुत सारा वर्ड आप भर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे भर के दे देता हूँ स्क्रीन पे। क्वेश्चन नंबर 5, यहाँ पे कलेक्टिव नाउन भरने के लिए कहा गया है, तो यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें से चूज करके भरना है। एक गार्लैंड ऑफ फ्लावर, तो एक गार्लैंड वही हो जाएगा, यहाँ पे गार्लैंड हो जाएगा। और यहाँ पे एक गैंग ऑफ रॉबर्स, ये सही है। ये डेस ऑफ शिप, तो क्या हो जाएगा, ये हर्ड ऑफ शिप। और यहाँ पे ए डेस ऑफ पपीज, तो पपीज के लिए लीटर होता है, ए लीटर ऑफ पपीज। उसके बाद ए गैलेक्सी ऑफ स्टार, तो ये सही है। ए सेट ऑफ बुक्स, ये भी सही है। और यहाँ पे ए टीम ऑफ प्लेयर्स, तो ये भी सही है। और ए फ्लीट ऑफ शिप्स, तो शिप्स यहाँ पे ये शिप दिया हुआ है, इसका मतलब भेड़ होता है। और ये शिप्स दिया हुआ है जिसका मतलब पानी जहाज का, अ, ग्रुप हो जाएगा, तो फ्लीट वहाँ पे यूज होगा। तो यहाँ पे जितने भी वर्ड दिए हुए हैं सारे सही हैं। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद है कि हर प्रकार से मैंने क्लियर कर दिया है। तो इसी प्रकार का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे।